गुड आफ्टरनून स्टूडेंट आज हम लोग Kshitij का चैप्टर 11 पढ़ेंगे, सवैया। इसके जो रचयिता हैं, रसखान कवि हैं। रसखान कवि का जन्म सन 1548 ईस्वी में माना जाता है। उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था। वे दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे। कृष्ण भक्ति में वे इस तरह लीन थे कि गोस्वामी विठलनाथ से दीक्षा ली और ब्रज भूमि में ही जाकर वो बस गए। जो रसखान की जो प्रेम है कृष्ण के प्रति, वो केवल कृष्ण के प्रति ही नहीं दिखती, बल्कि उनसे संबंधित, कृष्ण से संबंधित जो भूमि है या उनसे संबंधित जो भी वस्तुएँ हैं, उन सब के प्रति रसखान की, रसखान का जो प्रेम वो झलकता है। रसखान की मृत्यु सन 1628 ईस्वी के आसपास हुई। रसखान की जो कृतियाँ हैं वो है सुजान रसखान, प्रेम वाटिका, रसखान रचनावली के नाम से उनकी रचनाओं का संग्रह मिलता है। उनके काव्य में कृष्ण की रूप माधुरी, ब्रजभूमि, राधा कृष्ण की प्रेम लीलाओं का मनोहर वर्णन मिलता है। इन्होंने ब्रज भाषा का प्रयोग किया है तथा अत्यंत सरस और मनोरम भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है। यहाँ पे चार सवैये दिए गए हैं। पहले सवैया में श्री कृष्ण श्री कृष्ण के प्रति और उनसे संबंधित जितनी भी वस्तुएँ हैं, भूमि और जि, जिस तरह से वे जो भी जिससे कृष्ण को प्रेम था, जिस जिस चीजों से, उन सब चीजों के प्रति रसखान अपने प्रेम को प्रकट करते हैं। पहले दोहे में, पहले दोहा नहीं है, सवैया है, तो इसको हम लोग देखेंगे पहले को। तो पहला सवैया है, देख लीजिए। मानुष हो तो वही रसखानी बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। रसखान कवि कहते हैं कि यदि हे ईश्वर हमें मनुष्य का जन्म मिले तो ब्रज के गांव में ही हमको जन्म दीजिए ग्वाले के रूप में, ताकि हम श्री कृष्ण के साथ रह सकें और उनके साथ अपना समय व्यतीत कर सकें। जो पशु हो तो कहा बस मेरो चरो नित नंद की धेनु मझारन। यदि मुझे पशु का जन्म मिले तो भी मुझे ब्रज में ही जन्म देना, जहाँ मैं श्री कृष्ण जहाँ गाय चराते हैं उन्हीं गायों के बीच में रहूँ, ताकि मैं श्री कृष्ण के समीप रह सकूँ। पाहन हो तो वहीं गिरि को जो जो कियो हरिछत्र पुरंदर धारन। यदि मुझे पत्थर का जन्म मिले तो मैं वहीं तो भी मैं वहीं तो भी मैं वहीं ब्रज में जो पत्थर हैं, जो पहाड़ हैं, जो पर्वत हैं, उसी पर्वत का पत्थर बनना पसंद करूँगा। तो हे प्रभु, मुझे यदि पत्थर के रूप में भी जन्म मिलेगा तो मैं ब्रज भूमि में ही रहना पसंद करूँगा कृष्ण के समीप। जो खग हो तो बसेर करो मिली कालिन कालिंदी कुल कदम्बन की डारन। यदि मुझे पक्षी का जन्म मिलेगा तो भी मैं यमुना तट के किनारे जो कदम का पेड़ है वहीं पे मैं जन्म लेना चाहूँगा। इस तरह रसखान कवि जो हैं श्री कृष्ण तथा उनसे संबंधित हर एक वस्तुओं के प्रति अपने प्रेम को दर्शाते हैं, प्रेम को प्रकट करते हैं। वो मनुष्य रूप में भी ब्रज के ग्वालों के रूप में जन्म लेना चाहते हैं और पशु रूप में जो गाय वहाँ पे चरती हैं, जिसे चराते हैं श्री कृष्ण, उन्हीं गायों के बीच में वो रहना चाहते हैं। और पाहन यदि पत्थर के रूप में भी उनका जन्म हो तो भी वो जो श्री कृष्ण के समीप वहाँ पे जो पत्थर पर्वत है, उन्हीं पर्वत के पत्थर को गोवर्धन पर्वत जो है, गोवर्धन पर्वत के जो पत्थर है उन्हीं के रूप में वहीं पे वो जन्म लेना चाहते हैं। और पक्षी के रूप में भी यदि जन्म लेना चाहते हैं तो वहीं यमुना नदी के किनारे जो कदम का पेड़ है उसी वहीं पे वो रहना चाहते हैं। दूसरा है, यहाँ पे भी दूसरा सवैया है, इसमें भी वो श्री कृष्ण तथा उनके जो संबंधित चीजें हैं जिससे श्री कृष्ण प्रेम करते हैं, जो उन्हें पसंद है, उन सब चीजों के प्रति अपने प्रेम को प्रकट करते हैं। तो दूसरा है, या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर को तजी डारो। रसखान कवि कहते हैं कि श्री कृष्ण के पास जो लकुटी और काम कामर कंबल और लाठी, लकुटी मीन्स लाठी और कामरिया मीन्स कंबल, श्री कृष्ण के जो लक, लक, जो वो डंडा लिए रहते हैं लकड़ी और जो कंबल है उनका, उनके डंडे और कंबल पे मैं तीनों लोक के जो सुख है उसको मैं न्यौछावर कर दूँगा। यानी तीनों लोगों, लोक का जो सुख है वो मुझे नहीं चाहिए, मुझे बस श्री कृष्ण के लाठी और कंबल चाहिए। आठ हूँ सिद्धि नवो निधि के सुख नंदन की गाय चराई बिसारो। आठों सुख, आठों सिद्धि और नौ निधि, आठ सिद्धि होती है और नौ निधि होते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं हमारे जीवन में। उ, उ, तो उन सुखों को भी वो त्याग देना चाहते हैं और नंद की गाय को चरा के अपना जीवन वो सफल बनाना चाहते हैं। उनको नौ आठ सिद्धि और नौ निधि का भी वो त्याग कर देंगे यदि उन्हें नंद की गाय को चराने को मिल जाए। रस रसखान कबो इन आखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। यदि रसखान कवि कहते हैं कि मेरी आँखों को कब ब्रज के बाग, बगीचे, तालाब, वहाँ की सब दृश्य हैं, वो मेरी आँखों को कब देखने को मिलेंगे। कोटिक ए कलधौत के धाम करील के कुंजन ऊपर वारो। कोटिक मीन्स करोड़ों, कलधौत मीन्स सोने चांदी के चांदी के महल। रसखान कवि कहते हैं कि जहाँ श्री कृष्ण बांसुरी बजाते थे जिन झाड़ियों के बीच में, उन करील, उन कांटे, करील मीन्स कांटेदार, उन कांटेदार झाड़ियों के लिए मैं सोने चांदी के करोड़ों महल को न्यौछावर करने को तैयार हूँ। तीसरा सवैया है अब, मोर पंख सिर, इसमें जो गोपियाँ हैं उन गोपियों में से एक गोपी जो है श्री कृष्ण का जैसा वेशभूषा है वैसा वेशभूषा धारण करने को तैयार है, वैसा वेशभूषा वो अपना बनाना चाहती है। मोर पंख सिर ऊपर रखियो गुंज की माल करे पहिरोंगी, गले पह, गले पहिरोंगी। मतलब कहती हैं कि जिस तरह श्री कृष्ण सिर पे मोर का पंख लगाए हुए रहते हैं, उसी तरह एक गोपी कह रही है कि मैं भी अपने सिर पर मोर का पंख लगाऊँगी, गुंज की माल गले पहिरूंगी, मतलब और गुंज की जो माला है, गुंज में मोतियों की माला अपने गले में पहनूँगी। ओढ़ी पीतम्बर लय लकुटी बन गोधन ग्वारिन संग फिरूँगी। और अपने हाथ में डंडा और पीला, अपने शरीर पर पीला वस्त्र धारण करूँगी। ओढ़ी पीताम्बर यानी कि अपने शरीर पर पीला वस्त्र धारण करूँगी और हाथ में डंडे को धारण करूँगी और गो जो गोकुल ग्वारिन संग, गोकुल के जो ग्वाले हैं, उनके संग मैं भी गाय को चराऊँगी। भवतो वही मेरो रसखानी सो तेरे कहे सब स्वांग करूँगी। जो भी भवतो मीन्स जो भी मेरे श्री कृष्ण को पसंद है, वो सब चीज़ें मैं करूँगी। या मुरली, मुरलीधर की अधरा न धरी, अधरा न धरूँगी। लेकिन श्री कृष्ण को जो भी पसंद है, वो सब चीज़ें मैं करूँगी। लेकिन श्री कृष्ण जिस मुरली को अपने अधरों पे, अपने होठों पे लगाए रहते हैं और बजाते हैं, उस मुरली को मैं नहीं धारण करूँगी। यहाँ पे जो गोपी है, वो मुरली के प्रति बंसी जो बजाते हैं, उसके प्रति वो अपना आक्रोश व्यक्त करती हैं कि श्री कृष्ण जैसा जैसा वेशभूषा धारण करते हैं, वैसा मैं सब कुछ करूँगी, जो उनको पसंद है वैसा मैं सब कुछ करूँगी। लेकिन मुरली जो अपने अधरों से, होठों से लगा के रखते हैं, उस मुरली को मैं अपने होठों पे लगा के नहीं रखूँगी। तो यहाँ पे जो गोपी है, वो मुरली के प्रति अपना आक्रोश व्यक्त कर रही है। नेक्स्ट है, चौथा सवैया है, काननी दे अंगुरी रहिबो जब ही मुरली धनु धुनि मंद बजे हैं। यहाँ पे एक गोपी कह रही है कि जब श्री कृष्ण मुरली बजाएँगे तब मैं अपने कानों में उंगली डाल लूँगी, मैं उस मुरली को नहीं सुनूँगी। मोहिनी तानन सो रसखानी अटा चढ़ी गोधन गए हैं तो गए हैं। फिर उसके बाद कहती हैं गोपियाँ कि यदि वहाँ पे ब्रज में जो जो होली खेलते हैं और वहाँ पे जो फाग होली का जो गीत गाते हैं, उसके विषय में कह रही है कि यदि श्री कृष्ण वहाँ पे कहीं भी होली के जो गीत गाए जाते हैं उसको गाएँगे तो भी मैं उसे नहीं सुनूँगी। उनकी मधुर जो बांसुरी जो बजाएँगे उसको भी मैं नहीं सुनूँगी, कान को बंद कर लूँगी। और जब वो होली के गीत गाएँगे तभी भी मैं उसको नहीं सुनूँगी। टेरी कहो सिगरे ब्रजलोगन काल्हि कोऊ कितनो समुझै हैं। मैं यदि ब्रज के लोग मुझे कितना भी समझाएँगे तो भी न मैं उनकी बांसुरी को सुनूँगी और न ही उनके जो फागुन के गीत गाएँगे उसको मैं सुनूँगी। माई रे वा मुख की मुस्कान संहार संहारी न जय हैं, न जय हैं, न जय हैं। लेकिन जब श्री कृष्ण अपन जब हंसेंगे, मुस्कुराएँगे, ये सब देखकर मैं अनसुना कर दूँगी, मैं अपने कान बंद कर लूँगी, आँख बंद कर लूँगी, लेकिन जब वो मुस्कुराते हैं तो उनकी मुस्कुराहट को देख के मैं अपने आप को नहीं रोक पाती हूँ और मैं भी हंसने लगती हूँ और उनके प्रेम को मैं दर्शा देती हूँ। तो यहाँ पे गोपियाँ कह रही हैं कि सब कुछ हम लोग उनके मुरली को भी नहीं सुनेंगे, कान बंद कर लेंगे, उनके गीत को भी हम लोग नहीं सुनेंगे, लेकिन जब उनकी मुस्कान है, उस मुस्कान के को देखकर हम अपने जो हमारे अंदर आक्रोश है, जो हमारे अंदर गुस्सा है, हम उसको व्यक्त नहीं कर पाते हैं और हम भी उनके साथ हंस देते हैं। तो इस तरह ये लेसन कंप्लीट हो गया है। इसका क्वेश्चन आंसर आप लोग को सेंड कर दिया जाएगा।